हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज मैं फिर आपके लिए कुछ क्वेश्चंस लाया हूं। तो जितना मेरे से आप लोगों से Instagram पे बात हो पा रही है और यूट्यूब पे बात हो पा रही है, उससे जो मुझे लग रहा है कि जो बिना बात के कन्फ्यूजन और डाउट और जो फियर आपने मन में बना के बैठा हुआ है उसको थोड़ा क्लैरिफाई करते हैं, ताकि आपका जो वीज़ा जो प्रोसेस है ये ये काफ़ी थोड़ा स्मूथ हो पाए और यही हमारा ऑब्जेक्टिव भी है। ओके दोस्तों, तो बट बताने से पहले वही सेम Disclaimer कि जो भी मैं आपको बताता हूँ totally based on my own experience. किसी भी चीज़ में आगे बढ़ने से पहले अपने Visa consultant, ट्रस्टेड रिसोर्सेज और ऑफिशियल वेबसाइट्स पे जाके पक्का चेक करें, किसी पे भी ब्लाइंड ट्रस्ट ना करें। ओके दोस्तों, तो सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है, एक बंदे ने मुझसे पूछा है कि सर UKVI home office से उसको email आया है कि उनको कुछ एडिशनल डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट है। तो सर जैसे email आया मैंने उनको वाया email ही अपना डॉक्यूमेंट सबमिट करके डॉक्यूमेंट उनको भेजा है। तो सर क्या अब अब उन्हें ये डर लग रहा है कि सर क्या उनकी वीज़ा रिजेक्ट होने के चांसेस ज़्यादा हैं? तो दोस्तों मैं आपको फिर ये बता दूं कि इस इसका इस बात से कोई मतलब नहीं है कि आपका वीज़ा एक्सेप्ट होगा कि नहीं होगा। बट अगर आप पॉजिटिव साइड देखें तो वो आपके सारे डॉक्यूमेंट चेक कर चुके हैं और केवल एक आध डॉक्यूमेंट जो उन्हें उन्हें लगा है कि थोड़े डाउटफुल हैं तो उन्होंने उसमें और क्लैरिटी मांगी है। तो दोस्तों इसको कहते हैं क्लैरिटी मांगना। जहां तक है आपका वीज़ा भी एक पॉजिटिव स्टेट में है, तो बट अपनी email लगातार चेक करते रहें, अगर उन्हें कुछ और भी चाहिए होगा तो वो पक्का बताएंगे। और हमेशा मान के चले दोस्तों कि वो आपका वीज़ा एक्सेप्ट करने के लिए बैठे हैं, रिजेक्ट करने के लिए नहीं। तो जहां पे भी डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट होगी वो आपसे खुद मांगेंगे और इवेंचुअली आपका वो अप्रूव भी कर देंगे। ओके, तो इसमें कोई घबराने की जरूरत है नहीं। ओके, तो दूसरा एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक बंदे ने मुझसे पूछा और बल्कि उसने मेरी रिकॉर्डिंग भी भेजी कि सर आपने ये बोला है कि स्किल्ड वर्कर डिपेंडेंट के लिए इंग्लिश टेस्ट की रिक्वायरमेंट नहीं है, यानी आइल्स की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, बट सर यहाँ पे तो एप्लीकेशन में ये आइल्स एग्जाम मांग रहा है। तो दोस्तों मैं आपको फिर बता दूं, और मैंने पहले भी आपको बताया है कि दो तरीके हैं आपके फैमिली को यूके में बुलाने के, बट और उसके भी यूके की वेब यूके होम ऑफिस की वेबसाइट में डिफरेंट डिफरेंट दो लिंक डिफरेंट हैं। ओके, बट जो अगर आप Skilled worker visa है तो आपको सबसे पहले अपने स्किल्ड वर्कर के पेज में जा, पेज में जाना है और वहां पे जाके नीचे आपको एक लिंक दिखेगा जहां जहां पे आता है आपके डिपेंडेंट्स, योर डिपेंडेंट्स, उन डिपेंडेंट्स पे क्लिक करके वहां से आपको अप्लाई करना है और वहीं से आपको पीबीएस डिपेंडेंट, पीबीएस चाइल्ड और पार्टनर का वैसा आपको ऑप्शन आएगा। वहां से अगर आप जाओगे तो वो केवल जो मेन एप्लीकेंट है, जो स्किल्ड वर्कर है, उसकी डिटेल्स मांगेंगे, प्लस आपकी डिटेल्स और प्लस सीओएस नंबर जो भी कुछ होता है वो मांगेंगे, बट इंग्लिश टेस्ट की रिक्वायरमेंट नहीं है। तो हमेशा ये पक्का चेक करें कि जहां से भी आप भर रहे हैं वो हमेशा स्किल्ड वर्कर रूट से ही भरें, दूसरा पेज से ना जाएं। ओके, बट वो ये सिंपल प्रोसेस है, गूगल पे टाइप करें Skilled worker visa UK, उस पेज में जाएं जो मेन स्किल्ड वर्कर के लिए, और उसी में ही है you and your dependents. Okay, और वहां से आप जाके अपना अप्लाई अप्लाई ऑनलाइन करें, वही सही है। ओके, दैट्स क्लियर. एक और है कि एक बंदे ने ये पूछा मुझसे कि सर Priority visa के approval रेटिंग क्या है। देखो देखो भाई, Priority visa का मतलब होता है कि आपके पास पाँच दिन में आएगा।
पाँच दिन में फाइव वर्किंग डेज में आएगा। तो कई लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि दो दिन में आ गया, नहीं दो दिन में नहीं आएगा दोस्तों। और अगर आ भी गया तो क्या पता पॉसिबिलिटी होती है, बट वो एक रेंज है कि दो से पाँच दिन के अंदर अंदर आ जाएगा। इन केस अगर कुछ एप्लीकेशन में कुछ प्रॉब्लम है तो वो आपको email करेंगे, तब कुछ डिले हो सकता है, बट नॉर्मल केस में वो पाँच दिन में पक्का आएगा, जहाँ तक मुझे ऐसा लगता है। तो इसलिए इसमें कोई घबराने की जरूरत नहीं है, फाइव डेज का वेट करें, उसके बाद ही कहीं भी अप्रोच करें, बट फाइव डेज तो एटलीस्ट वेट करें। ओके ओके तो सबसे पहले अच्छा एक बहुत नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है कि कई बार जो आपकी जो UK visa की एप्लीकेशन है वो employer भर रहे हैं। ओके अब employer भर रहे हैं तो दोस्तों ये पक्का ध्यान रखें और employer को पक्का याद दिलाएँ कि जो UK visa की एप्लीकेशन है उसमें जो email आईडी है वो कई बार employer अपनी डाल दे रहे हैं। ओके, अब उस उससे प्रॉब्लम क्या हो रही है, आपका वीज़ा पॉजिटिव जा भी रहा है बट आपको जो वीएफएस से पहली email आनी है वो भी employer वाली employer वाली email आईडी पे आएगा, आपको आएगा नहीं। जो दूसरी आनी है वो भी employer के में ही आएगा और आप यहाँ वेट कर रहे हैं पंद्रह बीस दिनों से, बोले सर कुछ आया नहीं है। ओके, तो इसलिए हमेशा फर्स्ट ऑफ ऑल ये पक्का ध्यान रखें कि अगर employer भी भर रहा है तो email आईडी उसमें आपकी डाल दे, अगर आपकी नहीं भी डाल रहा है तो फिर लगातार अपने employer से कनेक्ट में रहें कि सर कोई email आया तो नहीं है, तो ये पक्का ध्यान रखें। अदरवाइज आप अननेसेसरी वेट कर रहे हैं बीस पच्चीस दिन और employer के पास email पड़ा है, अब उन लोगों के पास तो email की लाइन लगी रहती है, वो उतना ध्यान देंगे नहीं। तो इसलिए पक्का ध्यान रखें, या तो email अपना डलवाएँ या फिर लगातार उनसे टच में रहें कि सर ये ये email आपके पास आएगा। ओके, तो ये है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओके, तो दोस्तों एक बंदे ने मुझसे और सवाल पूछा है कि मेरा यूके का मेरा, मेरा skilled worker visa UK का है, बट जो जो बट मेरा कोई कनाडा है, कोई ऑस्ट्रेलिया है, वहाँ से पहले वीज़ा रिजेक्ट हो चुका है, तो क्या इससे कुछ इम्पैक्ट पड़ेगा? दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि इम्पैक्ट पड़ने के अलग चांसेस हो सकते हैं, बट कई बार आपके नॉर्मल रीजन से आपको आपके जो वीज़ा रिजेक्ट होता है, जैसे फंड की वजह से हो जाता है, कभी कभार डॉक्यूमेंट इनकम्प्लीट होते हैं उसकी वजह से हो जाता है, तो वो इतना इम्पैक्ट नहीं करते हैं। हाँ, कुछ अगर इलीगल इलीगल पर्पज़ है या कुछ कुछ अलग तरीके से आपने डॉक्यूमेंट शो करने की कोशिश की है उसकी वजह से रिजेक्ट हुआ है, तो मे बी वो इम्पैक्ट करे, बट नॉर्मल केस में जो इन रीजन से जो वीज़ा रिजेक्ट होता है उसका कोई यहाँ प्रॉब्लम है नहीं, क्योंकि skilled worker visa में एक्चुअल में आपके पास पहले से एक सीओएस पड़ा हुआ है और आपको डॉक्यूमेंट में कुछ भी शो नहीं करना पड़ता है। तो स्किल्ड वर्कर ज़्यादा ईजी है किसी अदर अदर वीज़ा से, क्योंकि आपके पास पहले से एक जॉब ऑफर वहाँ से है और आपको डॉक्यूमेंट में कुछ भी शो नहीं करना होता है। ओके, नेक्स्ट सवाल है, ओके तो एक बंदा बड़ा बड़ा है मुझे इंटरेस्टिंग है, कई बार क्लैरिफाई कर भी चुका हूँ, VFS Interview. कई बार मुझसे बोलते हैं सर मेरा कल VFS Interview है, मैं क्या तैयारी करूँ, सर मुझे बड़ा डर लग रहा है। दोस्तों वीएफएस कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, इसको भूल जाओ। VFS Interview जैसी कोई चीज़ नहीं है, पहले होते भी थे, शायद अब तो बिल्कुल ही ख़त्म हो गए हैं। वीएफएस में जाके आपको सिर्फ अपना एक पासपोर्ट जमा करना है, दैट्स इट इवन आपकी एप्लीकेशन गलत भी है तो भी वीएफएस आपको नहीं बताने वाला है कि क्या गलत है, क्या सही है, क्या डॉक्यूमेंट होने चाहिए, क्या डॉक्यूमेंट नहीं होने चाहिए। वो जस्ट एक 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 थर्ड पार्टी है जो आपके पासपोर्ट को आपसे यूके होम ऑफिस तक पहुंचाएगी और वहां से कलेक्ट करने में आपकी हेल्प करेगी, दैट्स इट. तो उससे VFS Interview नहीं कहते हैं दोस्तों, उसका डर बिल्कुल खत्म कर दो अपने मन से। ओके, तो एक अच्छा सवाल एक बंदे ने मुझसे पूछा कि सर मेरी एप्लीकेशन अभी से ही, जो मेरी स्किल्ड वर्कर एप्लीकेशन है वो अभी से ही इन प्रोसेस है, बट मैं चाहता हूं कि मेरे मेरे डिपेंडेंट भी मेरे साथ आ जाएं, तो मैं अपने मतलब एप्लीकेशन का वेट करूं अप्रूव होने का, या मैं अभी से कर दूं, और कैसे अगर साथ आएंगे तो सर कैसे हो सकता है। देखो मैं इसमें थोड़ी क्लैरिफाई एक क्लैरिफिकेशन आपको दे देता हूं दोस्तों। देखो जब भी आप जो मेन एप्लीकेंट है, स्किल्ड वर्कर है, उसका जब भी आप वीज़ा फॉर्म भरते हो, फॉर्म वीज़ा फीस भरते ही आपके पास जी डब्ल्यू एफ नंबर आ जाता है। जी डब्ल्यू एफ नंबर आने के बाद अब आप अपना अप्लाई करो, अपने डिपेंडेंट्स का अप्लाई करो, ओके, तो सारा कुछ उसी जी डब्ल्यू एफ नंबर पे ही बेस होता है, क्योंकि उसी से आप, आपकी एप्लीकेशन मैच होती है। तो G W F number plus C O S detail वो सब आपकी डिपेंडेंट्स को लगेगी। बट अगर आपका वीज़ा इन प्रोसेस है, अगर आपका वीज़ा आ चुका है, तब भी आप अप्लाई कर सकते हो। बस जब भी आप डिपेंडेंट का वीज़ा अप्लाई कर रहे हो तो वीज़ा एप्लीकेशंस में दो ऑप्शन आते हैं, क्या वो आपके साथ आ रहे हैं या क्या क्या आप उनके बाद जाओगे, after are you going after them और टुगेदर। तो आपको टुगेदर डालना है तो वो एक ही में आपका आ जाएगा कि आप साथ ही जा रहे हो, और उसी में जहां तक आपका मेंटेनेंस भी कवर हो जाएगा। तो दोस्तों आप साथ अप्लाई कर सकते हो, बिल्कुल करें, अगर उनका प्रोसेस में है तो भी, आ गया है तो भी, क्योंकि जो जब वीज़ा जब आपका विनेट स्टिकर लगता है उसके तीन महीने तक आपके पास एक एंट्री क्लियरेंस होता है। उस बीच में आप कभी भी अपना वीज़ा अप्लाई करें और साथ में आप आना चाहें तो कर सकते हैं, बट आपको उस तीन महीने के अंदर अंदर यूके के अंदर एंट्री करनी है, तो ये पक्का आप ध्यान रखें। तो दोस्तों ये मेरे कुछ क्वेश्चंस थे और आशा करता हूं कि आप लोगों को काफ़ी पसंद आएंगे और काफ़ी आपका डाउट्स क्लियर होंगे। एक चीज़ पक्का मैं आपको बताना भूल गया हूँ कि लोग Visa consultant से अपना एप्लीकेशन भरवा रहे हैं। बस मैंने चार पांच केस ऐसे देख लिए जहाँ पे Visa consultant ने काफ़ी सारी काफ़ी सारी गलतियाँ करी हैं आपकी एप्लीकेशन फॉर्म में। तो दोस्तों प्लीज़ ध्यान रखें, जब भी Visa consultant आपका फॉर्म फाइनल भरने वाले होते हैं पक्का उसको एक बार रीचेक करें, एक बार डिटेल्स को प्रॉपरली चेक करें और तब जाके उनसे कहें कि आगे बढ़ें, क्योंकि ये गलतियां कहीं ना कहीं मुझे चार पांच केसेस दिख गए जहां पे Visa consultant ने आपकी एप्लीकेशन में कुछ ना कुछ मिस्टेक्स करी है। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूं आपको video काफ़ी अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव भी है, और डू लाइक शेयर सब्सक्राइब, और आगे मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट video पे। Thank you very much.